हमने अलग अलग प्रकार के ग्लव्ज बना रखे हैं। आप किसी भी तरह के ग्लव्ज हमारे चैनल पर देख सकते हैं। थर्टी सेवन फंदे हमने डाल लिए हैं, सिंपल से फंदे, सैंतीस फंदे। अब दोनों साइड से उल्टा उल्टा बीन लेंगे, इस साइड से भी और इस साइड से भी। दस लाइन हमने उल्टा उल्टा बीन लिया है। अब यहाँ से ऊपर को सीधा सीधा बीनेंगे। ये उल्टी सिलाई है, इसके बाद फिर यहाँ से सीधी सिलाई बीनेंगे। इसी तरीके से ऊपर को बीनते हुए जाएंगे। हमने पूरे फंदे हमने बीन लिए हैं, बारह फंदे हमने ये छोड़ रखे हैं। अब यहाँ से एक फंदा हम दूसरे धागे से बीनेंगे। एक फंदा हमने ये बीन लिया, बाकी फंदे पूरे काले कलर से ही बीनेंगे। सीधे लाइन बीन ली है, उल्टी लाइन यहाँ तक हम उल्टा उल्टा बीन लेंगे। पहली लाइन में एक फंदा बीना था, अभी दूसरी लाइन में तीन फंदे, एक दो तीन, तीन फंदे। बाकी पूरी सिलाई काले कलर से ही बीनेंगे। ये उल्टी बीन लेंगे, फिर सीधी सिलाई में पांच बीन लेंगे, एक इधर का और एक इधर का। फिर उल्टी सिलाई में सात बीन लेंगे, एक इधर से एक इधर से। इसी तरीके से ऊपर को बीन लेंगे। इतना हमने ये बना लिया है। अब ये फंदों के दो हिस्से करेंगे बराबर। आधे फंदे हमने एक सिलाई में ले लिए, आधे फंदे एक सिलाई में। पांच फंदे यहाँ से हम बंद कर लेंगे। दो फंदे बिने, पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से लेंगे।
इस तरीके से। एक फंदा हमारा बंद हो गया, दो फंदे बंद हो गए, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे हमने ये बंद कर लिए हैं। बाकी पूरी सिलाई बीन लेंगे। अब उल्टी सिलाई हमने यहाँ तक बीन ली है। बीच में हमने पांच फंदे जो बंद किए थे, अब ये पांच फंदे हम एक फंदे के बनाएंगे। एक फंदा, दो, इसी तरीके से इसको पांच बार बीनेंगे। तीन, चार, पाँच, पांच बार बीन लिया। अब बाकी ये फंदे हम पूरे बीन लेंगे। जिस तरीके से नीचे ये फंदों को हम एक एक करके बीनते हुए लाए, उसी तरीके से यहाँ पर भी बीन लेंगे। अभी काला फंदा है तो इसको यही कलर से, बाकी पूरे फंदे इस कलर से। अब सात फंदे हमने इस कलर से बिने हैं और सात फंदे इधर बचेंगे। बीच का फंदा हम काले कलर से बीन लेंगे इस तरीके से। बाकी फंदे एक फंदा, फिर ये काले वाले को इसी कलर से बीनेंगे इस तरीके का। बाकी फंदे काले से हैं तो इसको काले से ही बीन लेंगे। फिर सीधी सिलाई, ये जो फर्स्ट का एक काला कलर आ रहा है, फिर इसको इससे बीन लेंगे।
अभी बीच का एक फंदा हमने काले कलर से बिना था। अब यहाँ पर हम तीन काले कलर से बिनेंगे। एक, दो, तीन। बाकी फंदे इसी कलर से बिन लेंगे। जो एक फंदे के हमने पांच बिने थे, अब ये फंदों को हम यहाँ पर उठा लेंगे। पांच फंदे हमने उठा लिए। ये हमारा यहाँ पर अंगूठा बन गया। अभी बाकी ये फंदे बीन लेंगे। इस तरीके का हमारा ये बन रहा है। एक एक फंदा हम यहाँ से काले कलर से बीनते हुए ला रहे हैं और एक एक इधर से। अब बीच में काले कलर से हमारे पांच फंदे हो गए हैं। दो फंदे यहाँ बचे हैं, दो फंदे यहाँ। अब इन्हें पूरे काले कलर से बीन देंगे। पूरे फंदे हमने काले कलर से ये बीन लिए। डिजाइन हमारा ये पूरा हो गया। आप ये डिजाइन को बड़ा भी बना सकते हैं। हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए, एक का इस साइड बनाएंगे तो दूसरे का इस साइड बनाएंगे अंगूठा बनाने के बाद, और एक का अंगूठे से पहले। अब चार सिलाई हम ऊपर को सीधे सीधे बिन लेंगे। उसके बाद जिस तरीके से नीचे हमने बॉर्डर बिना है उल्टा उल्टा दोनों साइड से, इसी तरीके से ऊपर से बिन लेंगे। ग्लव्स हमने पूरा बना लिया है। अब ये फंदों को बंद कर लेंगे। एक, दो, दो फंदे बिन लिए। पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से ले लेंगे इस तरीके से। इसी तरीके से पूरे फंदे हम बंद कर लेंगे।
पूरे फंदे हमने बंद कर लिए हैं। अब इस हिस्से को हम जोड़ लेंगे। यहाँ से पूरा यहाँ तक इसमें सिलाई करेंगे। ग्लव्स हमने जोड़ लिए हैं।
अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें। नए नए डिज़ाइनों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।